he matrubhumi तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। नमस्ते छात्राओं, आज हम hindi sulbhabharti कक्षा आठवीं पाठ क्रमांक एक he matrubhumi इस कविता का सुरलय से वाचन करेंगे और सरल भावार्थ का अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्वप्रथम कवि परिचय। he matrubhumi, कवि ramprasadbismil. इनका जन्म अठारह सौ सत्तानवे शाहजहांपुर, उत्तर प्रदेश, मृत्यु उन्नीस सौ सत्ताईस गोरखपुर, उत्तर प्रदेश। परिचय। ramprasadbismil भारत के महान स्वतंत्रता सेनानी ही नहीं बल्कि उच्च कोटि के कवि, अनुवादक, बहुभाषाविद व साहित्यकार भी थे। आपने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी। सरफरोशी की तमन्ना आपकी प्रसिद्ध रचना। बिस्मिल उपनाम के अतिरिक्त आप राम और अज्ञात नाम से भी लेख व कविताएं लिखते थे। प्रमुख कृतियां मन की लहर, आत्मकथा आदि। he matrubhumi इस कविता का सुरलय से वाचन करेंगे। he matrubhumi तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। माथे पे तू हो चंदन, छाती पे तू हो माला, जीवा पे गीत तू हो, तेरा ही नाम गाऊं। जिससे सपूत उपजे श्री राम कृष्ण जैसे, उस धूल को मैं तेरी निज शीश पे चढ़ाऊं। माई समुद्र जिसकी पदरज को नित्य धोकर, करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबाऊं। सेवा में तेरी माता मैं भेदभाव तज कर, वह पुण्य नाम तेरा सुनूं और सुनाऊं। तेरी ही काम आऊं, तेरा ही मंत्र गाऊं, मन और देह तुम पर बलिदान मैं जाऊं।
पदों का सरल भावार्थ। he matrubhumi, तेरे चरणों में शीश नवाऊं, मैं भक्ति भेंट अपनी तेरी शरण में लाऊं। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि अपना प्रेम व्यक्त करते हुए कहते हैं कि he matrubhumi, मैं तेरे चरणों में मैं अपना मस्तक झुकाता हूं, मैं अपनी भक्ति की भेंट आपको अर्पित करता हूं। मातृभूमि के शरण में जाने की कवि की इच्छा है। माथे पे तू हो चंदन, छाती पे तू हो माला, जीवा पे गीत हो तू, तेरा ही नाम गाओ। कवि के मस्तक पर मातृभूमि चंदन के समान और छाती पर माला के समान शोभित है। उनकी जीवा पर मातृभूमि के गीत सदैव रहते हैं। जिससे सपूत उपजे श्री रामकृष्ण जैसे, उस धूल को मैं तेरी निज शीश पे चढ़ाऊं। कवि कहते हैं जिस भूमि पर श्री राम और कृष्ण जैसे सुपुत्रों ने जन्म लिया है और उनके महान कार्यों से ये धरती पावन बनी है, इस धूल को मैं अपने सिर पर लगाना चाहता हूं। माई समुद्र जिसकी पदरज को नित्य धोकर, करता प्रणाम तुझको मैं वे चरण दबाऊं। कवि कहते हैं जिसके चरण को छूकर सागर प्रणाम करता है, उन चरणों को दबाकर कवि मातृभूमि की सेवा करना चाहता है। सेवा में मैं तेरी माता, मैं भेदभाव तजकर वह पुण्य नाम तेरा प्रतिदिन सुनु सुनाऊं। कवि सारे भेदभाव मिटाकर मातृभूमि की सेवा करना चाहते हैं। कवि की जीवा मातृभूमि की पवित्र नाम रहे और कानों में मातृभूमि का ही नाम सुनाई दे। तेरे ही काम आऊं, तेरा ही मंत्र गाऊं, मन और देह तुम पर बलिदान मैं जाऊं। कवि का जीवन मातृभूमि के काम आए, उनकी यही लालसा है कि उनका तन मन मातृभूमि पर न्यौछावर हो जाए। इस कविता से हमें ऐसी सीख मिलती है, मातृभूमि स्वर्ग से भी महान है, उसकी सेवा करना मनुष्य का कर्तव्य है। मातृभूमि के प्रति प्रत्येक व्यक्ति का प्रत्येक व्यक्ति के मन में प्रेम और भक्ति भाव होना चाहिए। मनुष्य को अपना सर्वस्व अर्पण कर देश हित के लिए सदैव तत्पर रहना चाहिए। कविता में कुछ कठिन शब्द के अर्थ: नवाना, झुकाना, शीश, सिर, जिह्वा, जीभ, रज, धूल, बलिदान, प्राणाहुति, न्यौछावर, देह, शरीर।
कृति पूर्ण करो। मातृभूमि की विशेषताएं, यहाँ कुछ विशेषताएं दी गई है, आप कविता में से ढूंढकर और भी लिख सकते हैं। मातृभूमि की विशेषताएं। रामकृष्ण जैसे सपूत पैदा हुए, समुद्र पैरों की धूल धोकर प्रणाम करता है, भेदभाव रहित है, नाम पुण्य है। कृति पूर्ण करो। कवि मातृभूमि के प्रति अर्पित करना चाहता है मन और देह। एक शब्द में उत्तर लिखो। कवि की जीवा पर इसके गीत हो। उत्तर मातृभूमि। मातृभूमि के चरण धोने वाला। उत्तर समुद्र। मातृभूमि के सपूत। उत्तर रामकृष्ण। प्रतिदिन सुनने सुनाने योग्य नाम। उत्तर मातृभूमि। मातृभूमि के चरणों में इसे नवाना है। उत्तर शीश। अगला प्रश्न, कविता की पंक्तियां पूर्ण करो। सेवा में मैं तेरी, बलिदान मैं जाऊं। उत्तर सेवा में तेरी माता मैं भेदभाव तज कर, वह पुण्य नाम तेरा प्रतिदिन सुनो सुनाओ, तेरे ही काम आओ, तेरा ही मंत्र गाऊं, मन और देह तुम पर बलिदान मैं जाऊं। विराम चिन्ह। विराम चिन्ह का अर्थ है ठहराव, विश्राम, रुकना। अर्थात वाक्य लिखते समय विराम को प्रकट करने के लिए लगाए जाने वाले चिन्ह को ही विराम चिन्ह कहते हैं। पूर्ण विराम, जब वाक्य खत्म हो जाता है तब वाक्य के अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है। उदाहरण, राम खाना खाता है, मोहन स्कूल जाता है, मैंने अपना काम पूरा कर लिया। अर्ध विराम, जहां अल्प विराम की अपेक्षा कुछ अधिक देर तक रुकना पड़े वहां अर्ध विराम का प्रयोग करते हैं। उदाहरण, सूर्यास्त हो गया, लाली मां का स्थान काली मां ने ले लिया। सूर्योदय हो गया, चिड़िया चहकने लगी और कमल खिल गए। प्रश्न चिन्ह। प्रश्न चिन्ह का प्रयोग प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में किया जाता है। उदाहरण, वह क्या लिख रहा है, ताजमहल किसने बनवाया। योजक चिन्ह। योजक चिन्ह का प्रयोग समस्त पदों के मध्य में किया जाता है। उदाहरण, सुख दुख, लाभ हानि, दिन रात, यश अपयश, तन मन धन। देश के दीवानों ने तन मन धन से देश की रक्षा के लिए प्रयत्न किया।
विस्मयादि बोधक चिन्ह। विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग वाक्य में हर्ष, विवाद, विस्मय, घृणा, आश्चर्य, करुणा, भय इत्यादि का बोध कराने के लिए किया जाता है। अर्थात इसका प्रयोग अव्यय शब्द से पहले किया जाता है। उदाहरण, हाय, आह, छी, अरे, शाबाश, हाय, वह मार गया, आह, कितना सुहावना मौसम है, वाह, कितना सुंदर वृक्ष है। अल्प विराम। जहां थोड़ी सी देर रुकना पड़े वहां अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अर्थात एक से अधिक वस्तुओं को दर्शाने के लिए अल्प विराम चिन्ह लगाया जाता है। उदाहरण, राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान ये सभी भगवान के रूप में पूजे जाते हैं। मैंने भारत में पहाड़, झरने, नदी, खेत, इमारत आदि चीजें देखी थी। अवतरण या उदाहरण चिन्ह। किसी की कही हुई बात को उसी तरह प्रकट करने के लिए अवतरण चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, तुलसीदास ने सत्य कहा है, पराधीन सपने हु सुख नाही। जयशंकर प्रसाद ने कहा है, जीवन विश्व की संपत्ति है। राम ने कहा है, सत्य बोलना सबसे बड़ा धर्म है।